कल है सावन का चौथा और आखिरी सोमवार और हर बार की तरह एक दिन पहले ही मैं आपको सावन के चौथे सोमवार की तैयारी करवा देती हूँ। शिव जी की कृपा आपको ज़रूर मिलेगी। आज आपको सावन के चौथे सोमवार में राशि भर उपाय बताऊंगी। अपनी राशि के मुताबिक कौन से उपाय कल करने हैं आज ही जान लीजिएगा। आज आपको बताऊंगी कि सावन में कौन सा अनाज शिव जी को चढ़ाने से कौन सा संकट दूर होता है और हाँ, आज ही आपको बताऊंगी कि पूजा कल कैसे करनी है। सावन के चौथे सोमवार आपसे कोई गलती ना हो, इसका ध्यान रखेंगे। शो की शुरुआत करने से पहले जल्दी से आपको आज का पहला महा उपाय बताती हूँ। क्या आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है? रोज़ सुबह नहाने के बाद आपको सूरज को जल अर्पण करना है और उसमें 11 बीज लाल मिर्च के डाल देने हैं। सूर्य भगवान से पैसे वापसी की प्रार्थना करें। साथ ही ओम आदित्याय नमः का जाप करें। कल है सावन का चौथा और आखिरी सोमवार और कल आपको चौथे सोमवार में राशि के हिसाब से कौन से उपाय करने हैं ये आज ही जान लीजिए, ताकि कल आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। मेष राशि के लोग कल आपको जल में गुड़ मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करना है। आप गुड़ के साथ साथ थोड़े से चावल भी मिलाकर शिव जी का पंचाक्षर मंत्र के साथ जाप करें। वृषभ राशि के लोग कल सावन में चौथे सोमवार पर दही से शिव जी का अभिषेक करें, इससे धन की समस्या नहीं होती। साथ ही भगवान शिव की स्तुति करें और बिलपत्र भी चढ़ाएं और इसका और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मिथुन राशि के लोग कल गन्ने के रस से शिव जी का अभिषेक करें। एक महीने तक रोज़ करें तो इस आपकी जो भी मनोकामना है वो पूरी होगी और धतूरा भी चढ़ाएं। कर्क राशि के लोग कल शक्कर मिला हुआ दूध भगवान शिव को चढ़ाएं, साथ ही आंकड़े का फूल भी अर्पित करें। सिंह राशि के लोग कल लाल चंदन के जल से शिव जी का अभिषेक करें और शिव अमृतवाणी सुनें, इसके आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। कन्या राशि के लोग कल भांग मिले जल से भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए, इससे कोई बीमारी नहीं होगी, अगर होगी तो समाप्त होगी, लेकिन प्लीज़ डॉक्टर को दिखाते रहें। अभी मैंने छह राशियों के बारे में बताए हैं, छह राशियों के बारे में बताना बाकी है। कल सावन का चौथा सोमवार है, आपको क्या करना है, कोई गलती ना हो, इसी की मैं कोशिश कर रही हूँ। शो जारी है, आपको जल्दी से आज का दूसरा महा उपाय बताती हूँ। क्या बच्चों को पढ़ाई में मन नहीं लगता, कमज़ोर हैं? गाइडेंस के साथ साथ आप किसी ज़रूरतमंद बच्चे को बेटा या बेटी मानते हुए किताबों का, कपड़े का, फीस का दान दें, इससे आपका बच्चा भी पढ़ाई में आगे निकलेगा। कल सावन का चौथा सोमवार है। कल राशि के हिसाब से आपको क्या करना है, कैसे शिवजी को प्रसन्न करना है, लगातार बता रही हूँ। छह राशियों की जानकारी आपको दे दी थी, छह राशियों की बची हुई है, अब उन छह राशियों की बात भी कर लेती हूँ।
तुला राशि के लोग कल भगवान शिव का गाय के घी या सुगंधित तेल से अभिषेक करें। साथ ही केसर मिश्रित मिठाई का भोग भी लगाएं। इससे आपके जीवन में सुख समृद्धि आएगी। वृश्चिक राशि के लोग कल शहद को जल में मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करें। इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। शहद या शक्कर का उपयोग भी आप कर सकते हैं। धनु राशि के लोग कल दूध में केसर मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए आपको। साथ ही शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। मकर राशि के लोग कल तिल के तेल से शिव जी का अभिषेक करें तो आपके काम में सफलता मिलेगी। बिलपत्र भी चढ़ाएं। कुंभ राशि के लोग आप लोग नारियल के पानी से या सरसों के तेल से भगवान शिव का अभिषेक करें, इससे आपको धन लाभ होगा। और मीन राशि के लोग कल पानी में केसर मिलाकर शिव जी का अभिषेक करें। अब आज का तीसरा महा उपाय क्या है, आइए बताती हूँ। क्या आपके काम में बाधा आ रही है? काले घोड़े को एक किलो काले चने शुक्रवार को खिलाएं और शनिवार को इसकी नाल ले आएं। शनिवार को अपने घर पर मेन दरवाजे पर यू शेप में इसको लगा दें। शिवजी तो भोले हैं, उन्हें प्रसन्न करने के लिए मन में सच्चा भाव होना चाहिए। साथ ही आप छोटा सा भी उपाय कर लेते हैं तो भोले भंडारी खुश हो जाते हैं। जैसे अनाज की बात ही ले लीजिए, महादेव को तरह तरह के अनाज अर्पित करने का विधान है, लेकिन आपको सावन के चौथे सोमवार के दिन संकट के लिए कौन सा अनाज चढ़ाना है ये आपके लिए जानना ज़रूरी है। तो आइए इसकी जानकारी देती हूँ। भगवान शिव को चावल चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है, तिल चढ़ाने से पापों का नाश होता है, जौ अर्पित करने से सुख में वृद्धि होती है, भगवान शिव को गेहूं चढ़ाने से संतान वृद्धि होती है। ये सभी अन्न भगवान को जरा सा दें, बाकी ज़रूरतमंदों को बांध कर, दान कर देना चाहिए। आज के चौथे महा उपाय के बारे में आपको बताती हूँ। क्या आपको पैसों की तंगी आ रही है? फ्राइडे को 27 संतरे गरीब बच्चों में बांटें, ज़रूरतमंद लोगों को खिलाएं तो और भी अच्छा रहेगा। आपको कल शिवजी की पूजा भी करनी है, वो भी सुबह सुबह। सावन के चौथे सोमवार शिवजी की पूजा करना बिल्कुल ना भूलें। मैं आपको हर सोमवार एक दिन पहले ही शिवजी की पूजा का पूरा विधान बता रही हूँ, ताकि अगले दिन आपसे कोई गलती ना हो। आपको कल सावन के चौथे सोमवार को कैसे पूजा करनी है वो भी जान लीजिए। सावन में भगवान शिव को रोज़ पूजा करने से पुण्य फल प्राप्त होता है। भगवान शिव की पूजा इस विधान से करें कि सुबह और शाम स्नान के बाद सफ़ेद कपड़े पहने, शिव जी के साथ माता पार्वती, गणपति जी, कार्तिकेय जी और नंदीगण की पूजा करें। पूजा में सवेरे अपना चेहरा ईस्ट की तरफ रखें, शाम के वक्त पश्चिम की तरफ। शिव परिवार को पंचामृत यानी कि दूध, दही, शक्कर, घी और जलधारा से स्नान कराएं। गंध, चावल, चंदन, सफ़ेद फूल, बेलपत्र, सफ़ेद वस्त्र चढ़ाएं। शिवजी को प्रिय बेलपत्र, भांग का धतूरा भी पूजा में चढ़ाएं। सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएं। पूजा के दौरान शिवजी के पंचाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। साथ ही धूप और गाय का दीप जलाकर, गाय के घी का दीप जलाकर आरती करें। इसके बाद शिव स्तोत्र, शिव तांडव स्तोत्र, शिव भजन करें। पूजा में और साथ साथ जीवन में हुई सारी जाने अनजाने की गलतियों की भगवान से क्षमा मांगे, फिर प्रसाद ग्रहण करें और बांटे भी।
मेरी क्लास में आपका स्वागत है। आपकी हथेली पर जाल है, ये जाल आपके लिए जंजाल भी हो सकता है। वो कैसे, आइए समझाती हूँ। गुरु पर्वत इंडेक्स फिंगर के नीचे यहाँ पर अगर जाल यानी कि क्रिस क्रॉस का साइन हो तो इंसान ईगोस्टिक होता है, दूसरे पर अधिकार जमाने की प्रवृत्ति होती है। अगर मिडिल फिंगर के नीचे यहाँ पे क्रिस क्रॉस जाल हो, ऐसे चेक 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 बना हो, तो उदासीनता होती है, पेसिमिस्टिक होता है, बहुत मेहनत करके भी उसको सफलता मिलने के चांसेस कम होते हैं। अगर रिंग फिंगर के नीचे यहाँ पर जाल का चिन्ह हो, क्रिस क्रॉस हो, तो अक्सर इंसान घमंडी होने की संभावनाएं होती हैं, सोच समझकर फैसले कम करते हैं, मशहूर होना चाहते हैं। बुध पर्वत लिटिल फिंगर के नीचे यहाँ पर जाल का चिन्ह हो तो फैसले करने में बहुत समय लेते हैं, रूल्स और रेगुलेशंस नहीं मानते हैं। चंद्र पर्वत पर अगर यहाँ पर इस इधर इस एरिया पर जाल है तो एंग्जाइटी ज़्यादा होती है, ज़्यादातर डिससेटिस्फाइड नेचर के होते हैं। अगर शुक्र पर्वत पर यहाँ पर जाल है इस तरफ, तो इनकी जो नेचर है ये एक तरीके से बोल सकते हैं सन की होते हैं और दूसरों पर बड़ी ही मुश्किलों से विश्वास करते हैं यहाँ पर जाल हो तो। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। कल सावन का चौथा सोमवार है, खीर बनाकर शिवलिंग को शिवलिंग पर थोड़ी सी चढ़ाए, शिवलिंग पर चढ़ाएं, बाकी गरीबों में बांटें। कल के दिन खीर बांटने पर आपकी बहुत सारी मुसीबतें खत्म हो जाती हैं। फेसबुक पर अंकित ने हमारे साथ में अपनी समस्या शेयर की है। अंकित को बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स आते हैं और वो नेगेटिविटी से परेशान हैं और उपाय जानना चाहते हैं। अंकित नेगेटिव थॉट्स को दूर करने के लिए सुबह के समय माथे पर इधर कच्चा दूध लगाएं और रात को चंदन लगाएं, साथ साथ अफर्मेशंस बोलें या आप गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें। एंटरटेनमेंट की बात हम बाद में करेंगे, पहले आपके कल फ्यूचर को अच्छा करते हैं। क्या करना है अपनी राशि के हिसाब से जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग भोले बाबा को बेलपत्र चढ़ाएं, लक साथ दे रहा है आपका 72%। वृश्चिक राशि वाले लोग शिव शंकर को तिल और दूध चढ़ाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। मिथुन राशि वाले लोग शिवलिंग पर भोग चढ़ाएं, किस्मत साथ दे रही है आपका 65%। कर्क राशि वाले लोग महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, लक साथ दे रहा है आपका 61%। सिंह राशि वाले लोग रुद्र अभिषेक करें, किस्मत साथ दे रही है आपका 70%। कन्या राशि वाले लोग शिवजी को सफ़ेद फूल चढ़ाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 79%। तुला राशि वाले लोग शिवजी को गंगा जल से अभिषेक करें, लक साथ दे रहा है आपका 73%। वृश्चिक राशि वाले लोग शिव मंदिर में पूजा करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 77%। धनु राशि वाले लोग शिव चालीसा का पाठ करें, किस्मत साथ दे रही है आपका 66%। मकर राशि वाले लोग शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। कुंभ राशि वाले लोग शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाएं, किस्मत साथ दे रही है आपका 72%। मीन राशि वाले लोग शिवलिंग पर धतूरा चढ़ाएं और भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%।
शो के आखिर में आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय बताती हूँ। नजर, अगर नज़र दोष है, ईविल आए तो क्या करें? नींबू लेकर अपने ऊपर से सात बार उल्टा घुमाकर किसी भी खाली पेड़ के नीचे छोड़ आइए।